इस वीडियो को बनाने का एक ही उद्देश है क्योंकि आप सभी के लिए एक अच्छी खावर आ चुकी है बिहार दरोगा के मुख्य परिक्चा की तैयारी कर रहे हैं उन्स अभी अभ्यारतियों के लिए एक्जामिनिशन डेट एनाउंस कर दिया गया है 11 अक्टूबर ध्यान डखिएगा जी हां दोस्तों ये डेट है आपके एक्जामिनिशन का जो भी छात्रिस की तैयारी कर रहे हैं या फिर जो भी छात्रिस एक्जाम को देने वाले हैं उनके लिए ये खबर के साथ साथ कुछ कटफ की बाते भी करेंगे जो कि पिछले साल का यहां पर कटफ दिया गया है जो की 1717 पदो का वेकेंसी निकाला गया था दोस्तों हम लेकर चलते हैं सबसे पहले तो इसके ऑफिशल वेबसाइट पे जहां पे इसके बारे में वो सारा डेटेल मेंसन किया गया है और आप भी जाके चेक कर सकते हैं यहां से ऑफीशली चु घैर्वी यहां सा दुटा सा किया possibility थोड़ा सा उपर या थोड़ा सा नीचे भी हो सकता है मैं आपको देखलाना चाहता हूँ पिछले बार का cut-off क्या गया था यहां से तो एक चीश clear हो गया कि आपका exam आप final 11 October को हो जाएगा दोस्तो यह लेकर चलता हूँ आपको उस cut-off के PDF पे जहां पे इसके बारे में पिछले साल का जो वीडियो का जो मतलब जो cut-off निकाला गया था जो आपके examination का 1717 पदो की वेकेंसी निकाले गई थी यहां पे दोस्तो मेंसन किया गया है यह देख सकते हैं यह prelims का यह means का तो means में 137 जेनरल के लिए गया है दोस्तो यह देख से यह number है उनका 137.2 ठीक है यानि कि एक number होता है यह question होता है आपके दो number का यह ध्यान रखेंगे यानि कि इन्होंने अगर दोस्तो इसको divide कर दे तो यहां पे कम से कम दोस्तो यहां पे कम से कम यह 68 number लेकर आया होंगे यह 69 number लेकर आया होंगे तो इनका cut-off clear हुआ है अब समझेगा 68 यह 69 question attempt अब नमबर नहीं अटेम नमबर तो आपको इसके आसपास लेकर आना होगा और यह number 137 है तो इस बार का cut-off है 130 से 140 के बीच फिर से रहने वाला है चुकि देखे पिछली बार वेकेंसी कम थी 1717 पदो की वेकेंसी थी लेकिन यहाँ पे वेकेंसी जादा है अगर हम बात कर लें पूरे overall बात करें तो overall यहाँ पे वेकेंसी पिछली बार से जादा थी 2446 पदो की वेकेंसी है तो हो सकता है कि 130 भी cut-off रह सकता है या 125 के 130 के मद्धी भी रह सकता है तो अपने को cut-off जादा ही उठा कर लेकर चलना है जादा question attempt करना है और negative की तो बात ही मत कीजिए negative यहाँ पे बहुत ही कम है 0.2 number वाला negative है तो target क्या रखना है अपने को कि कम से कम जादा से जादा question यहाँ पे हम लोग attempt करेंगे और सही question attempt करेंगे गलती अगर जादा होती भी है तो देखिए अगर 10 question गलत करेंगे तो जाके आपको यहाँ पे एक number यहाँ कटेगा तो यह आपके लिए जादा धिक्कत भी नहीं है लेकिन 10 question अगर सही करते हैं आप तो सोचे नंबर आपका कितना अच्छा score हो सकता है वही बात हिंदी में भी है देखिए इसका दो paper होगा आपको बता दे है कि खंड एक और खंड दो ठीके तो खंड एक में हिंदी रहेगा आपका यह qualifying nature का यहाँ भी रहेगा लेकिन आपको pass करना तो जरूरी है जी है 30% आपको लेकर आना जरूरी है यहाँ पे तो 30% तो आना ही पड़ेगा उसके लिए हम लोग आपको practice set white education पे जो channel है हमारा वहाँ पे चलाना अब शुरू कर देंगे जो morning में 10 बजे की class है वहाँ पे अब regular 11 तरह तरह तक crash course चला जाएगा दोस्तों जी हाँ और वो crash course आपको मैं date कल बताऊँगा सुबह 10 बजे की class में यह एक update थी यहाँ से जो छातर OBC से हैं यहाँ और EBC से हैं उनके लिए जो cutoff का निरहरन है यहाँ पे mains के लिए पिछली बार 133.4 था ठीक और जो EBC के छातर हैं उनके लिए 129 था ठीक यहाँ पे यह दो आपको mention के अब EC के आसपास आपका रह सकता है इसमें ज़्यादा कम BC नहीं होने के chances हैं यहाँ यहाँ पे ज़्यादा effect नहीं पड़ता है BC और EBC में लेकिन जो छातर SC और ST काटेगरी में आते हैं उन पे effect पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे cut up उनका थोड़ा सा below हो सकता है देखें वेकेंसी के उपर ही depend करता है और कितने छातर इस बार attempt किये हैं और देने वाले हैं तो 50,000 के आसपास यहाँ पे छातर जो है वो आपको mains देने वाले हैं तो हो सकता है कि 100 के आसपास SC का और यहाँ पे कम से कम 110 के आसपास SC का भी cut up रह सकता है बाकि women's category के जो छातरा है उनको यह 90 है वो cut up बिल्कुल सही बताया गया है यहाँ पे जो पिछले बार का है वही हो सकता है आसपास उससे ज़्यादा नहीं होगा 90-91 की आसपासी रहेगा women backward cut जो है यहाँ category के उसके अलावा जो दोस्तों यहाँ पे freedom fighter के जो छातरा है उनको 76 नंबर था यहाँ पे तो 76 नंबर के साथ साथ यहाँ पे जियां 76 नंबर के साथ साथ हो सकता है कि थोड़ा सा नंबर बढ़ाया जाए चुकि यहाँ पे जो category है freedom fighter का यह तो यहाँ पे जो freedom fighter के छातर है वो जो छातर है वो यहाँ पे आपको थोड़ा सा मेहनत और करना पड़ेगा क्योंकि आपके लिए seat इस बार हो सकता है मेहनत थोड़ा सा तो जादा करना पड़ेगा लेकिन घबराना नहीं है घबरा गए तो फिर सब तूट जाएगा इसलिए इतना जरूर कीजेगा और यह update मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूँ शाम को और दोनुई चैनल पे यह update दे दूँगा ताकि आपके जो सारे doubt है वो clear हो सके जीए और जितने भी छात्रियां पे जुड़ेंगा वो कल सुबह 10 बजे की class में attend करेंगे वो हमें time बता दूँगा कि कब से आपके इसकी class जो है वो crash को शुरू करने जा रहे हैं हम लोग ठीका दूस्तो तो आशा करते हैं कि ये वीडियो समझ में आया होगा आपको और जो भी doubt है आप लोग comment box पे comment करके भी पूछ सकते हैं और जो भी मेरे भाई बंदू चैनल पे नहीं है वो please चैनल को subscribe कर लिजेगा बेल आइकन दबाके ताकि हर वीडियो का notification यहां से आपको सबसे पहले हमारे चैनल के मादम से आपको जा सके बाकी news notifications जो हैं वो आपको यहां से मिलते रहेंगे हर वो education sector के या फिर आपके नौकरियों से related हो या फिर आप हमारा चैनल white education भी subscribe जरूर कर लिजेगा यहां पे यह देख सकते हैं यहां पे और bell icon दबा लेंगे हर वो classes दी जा रहे हैं जो कि आपके बिहार पुलिस, बिहार दरोगा BPSC को लेकर है सुबह का current affair भी यहां पे mention किया जा रहा है यहां पे आपको दोस्तों तो regular आप लोग यहां पे classes attend कर सकते हमारे साथ जुड़कर और शाम को आठ बजे का जो class है यहां पे आपको mention किया जा रहा है यह class बिहार दरोगा prelims के चला जा रहा है तो जो चातर मेंस की तियारी कर रहे है वो भी इस वीडियो को देखेंगे क्योंकि यह वीडियो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्यपूर्ण होगा क्योंकि number of questions ज़्यादा मिलेंगे तो आपकी तयारी में ज़्यादा सही होगी भी होगे तो बाकी में strategy वीडियो बुक कौन सा पढ़ना है फॉलो करना है और टेस्ट किस तरह से देना है यह आपको बताऊंगा मैं एक नए वीडियो के साथ जिया जो कि कल आपको सारे वीडियो मिलेंगे दोस्तों तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई टेक कियर ध्यान रखिए का अपना और अपने परिवार का और यह दोनों का दोनों पीडियो जो है जो की डेट यहाँ पे मेंसन किया गया है 11 अक्टूबर यह भी पीडियो और आपको यह कटफ वाला भी पीडियो जो है कि पिछले साल का कितना क्या कै कटफ गया था फाइनल सेलेक्शन कितने पे हुआ था यह सारा मेंसन किया गया है इस पूरे सिनारियो में ठीक है दोस्तो चलिए तो धन्यवाद मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक लिए बाबाई टेक केर ध्यान रखेगा अपना और अपने परिवार का बाबाई